हेलो एवरीवन तो आप सभी का हमारे चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज मैं फिर से जा रही हूँ अपने पौधों की रिपोर्टिंग करने। तो आज मैं ये दोनों पौधों की रिपोर्टिंग करूँगी और ये है रियो पलान्ट। तो चलिए मैं आज इसी की रिपोर्टिंग करती हूँ। तो अपने जगह पे चलती हूँ जहाँ पर मैं रिपोर्ट करती हूँ। आज यहाँ पर मिट्टी बनी हुई है। तो मैं पहुँच गई अपने रिपोर्टिंग वाले स्थान पर। तो यहाँ पर देखिए हमने सेम गमले लिए हुए हैं और उसमें छेद भी किया हुआ है। तो आज मैं ज़्यादा देर नहीं करूँगी, जल्दी जल्दी ही बताऊँगी क्योंकि मैंने पहले भी बताया है। और ये चूँकि रियो पलान्ट पत्तों वाले प्लांट है, इसमें फूल वगैरह नहीं आते हैं और आते भी होंगे तो मैंने तो अभी तक नहीं देखा है जब से लगाई हूँ। और इसे मैं पौधे ही लगाई थी इसकी और मुझे ये फ्री में ही मिला था, किसी के यहाँ था तो मुझे उन्होंने दो प्लांट दिए थे, तो मैं इस तरह से दोनों छोटे छोटे गमलों में लगाई थी। तो यहाँ पर हमारी मिट्टी है और मिट्टी में मैं बहुत ज़्यादा कुछ नहीं मिलाई हूँ, खाद मिलाई हूँ वर्मी कंपोस्ट और ये हमारा एप्सम सॉल्ट है। तो मैं एक चम्मच एप्सम सॉल्ट डाल दी हूँ क्योंकि उससे पत्तों के कलर वगैरह अच्छे आते हैं और पौधे हेल्थी होते हैं। और इसमें मैंने थोड़ी सी नीम खली मिलाई है। तो चलिए यहाँ पर मैं पौधों को निकाल लेती हूँ। और ये देखिए बहुत आसानी से ग्रो होने वाला पौधा है और इसको बहुत ज़्यादा देखभाल की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। और मैं जब से लगाई थी तो मुझे नहीं लगता कि मैंने इसमें कोई खाद भी दिया है। शुरू में जो मैं थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट डाली थी वही डाली थी, लेकिन इसके पत्ते थोड़े ख़राब हो रहे हैं क्योंकि मैंने इसे धूप में रख दिया था। तो देखिए हमने दोनों पौधे निकाल लिए और इसी में देखिए पर्सलन का पौधा भी निकला हुआ है। तो इसे मैं हटा देती हूँ क्योंकि छोटे से डब्बे में था तो हटाने नहीं बन रहा था, तभी मैं इसे हटा देती हूँ। और इसे भी मैं दूसरे डब्बे में या कोई गमले में शिफ्ट कर दूँगी। तो मैं निकाल लेती हूँ इसे। और ये पौधा ऐसा पौधा है जिसे बहुत कम देखभाल की ज़रूरत होती है। बस दो तीन चीज़ों की ध्यान रखना चाहिए कि इसे ज़्यादा धूप में, तेज़ धूप में नहीं रखें। हल्का फुल्का सनलाइट आती होगी सुबह शाम की तो काफ़ी है। और ज़्यादा धूप में रखेंगे तो इसके पत्ते ख़राब होने लगते हैं, सूखने लगते हैं। और दूसरी चीज़ है कि पानी, इसमें खूब पानी भी नहीं दें, थोड़ा कम ही पानी दें। जब मिट्टी थोड़ी सूखी सूखी लगे तभी दें। मैं तो तभी देती हूँ, दो दो दिन तक पानी मैं इसमें नहीं देती हूँ। और अगर छाया में रख रहे हैं तो दो दिन तीन दिन तो आराम से ही पानी नहीं भी डालेंगे तो चलेगा, लेकिन थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। ऐसा नहीं कि किसी ने कह दिया कि पानी नहीं डालना है तो नहीं डाल रहे हैं, पौधों को देखते रहें। तो ज़रूरत हो तो पानी दे और नहीं तो दो दिन के बाद भी दे। और गर्मी है तो फिर थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे देखिए हमने सारी मिट्टी इस तरह से मिला लिया और थोड़ा सा इसमें मूंगफली वगैरह के छिलके भी है, मैं मिलाई नहीं हूँ लेकिन मिट्टी में क्या था कि मिल गया है इस तरह से। और इसमें देखिए मैं इस मिट्टी में ना बालू मिलाई हूँ और ना राइस हस्क मिलाई हूँ क्योंकि मेरी मिट्टी हल्की है। अगर आप लोग गार्डन सॉइल लेते हैं तो इसमें आप मिट्टी में राइस हक्स या बालू ज़रूर मिलाएँ। मिट्टी जहाँ तक हो सके भुरभुरी ही बनाएँ कोई भी पौधे की। और इस, इन पौधों की तो ज़्यादा जो पौध, पत्ते वाले पौधे होते हैं तो उसमें ज़्यादा अच्छी मिट्टी बनानी चाहिए मतलब भुरभुरी मिट्टी बनानी चाहिए। तो इससे क्या होगा कि मिट्टी में पानी नहीं रुकेगा तो पौधे हमारे ख़राब नहीं होंगे। और देखिए हमने इस तरह से लगा लिया है। और देखिए इस पौधे का एक ही पौधे से बहुत सारे पौधे बन जाते हैं, लेकिन अभी मेरे पास बहुत सारा गमला भी नहीं है, इसलिए मैं इसे ज़्यादा पौधे नहीं बनाई हूँ। बस दोनों को इसी तरह लगा दिया है और ये जब ज़्यादा बड़े हो जाएँगे तो फिर मैं इसे मल्टीप्लाई कर दूँगी। और एक चीज़ और, जब भी पौधे लगा ले तो एक छोटी सी टिप्स है कि पानी डालने से पहले उसके गमले ज़रूर पोंछ लें, नहीं तो थोड़ा सा गमला गंदा हो जाता है। तो मैं सूखा कपड़ा रखती हूँ, ऐसे रोज़ ही मैं करती हूँ, लेकिन आज मैं दिखा रही हूँ कि ये छोटे छोटे टिप्स करने से हमारे गार्डन भी गंदा होने से बचते हैं और गमले भी गंदा होने से बच जाते हैं। तो इस तरह देखिए हमने लगा लिया है और अभी इसमें अच्छे से पानी डाल दे रही हूँ। उसके बाद अभी इसे मैं शेड में ही रखूँगी क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप आ रही है, तो इसीलिए रिपोर्ट भी किया है। और देखिए दोनों पौधे हमने लगा लिए। और ये हमारा पर्सलन का पौधा है जो मैं उस गमले से निकाली थी डब्बे से, तो अब मैं उसी डब्बे में डाल दे रही हूँ क्योंकि अब ये डब्बा खाली भी हो गया है। तो इस तरह से कोई भी ये मिठाई का डब्बा है तो कोई भी डब्बा हो तो उसमें इस तरह से थोड़ा सा पेंट करेंगे और उसमें पौधे लगाएंगे तो अच्छे ही लगते हैं और काफ़ी दिन तक चल ही जाते हैं। क्योंकि ये रियो पलान्ट भी मैंने पाँच छः महीना पहले से ही लगा के रखा हुआ था इसमें। और देखिए इसे भी लगा लिया और देखिए इस तरह एक पौधा और हमारे पास बन गया। तो जब हम गार्डनिंग करते हैं तो इसी तरह हमारे पास पौधे हर दिन नए नए बनते रहते हैं, नए नए गमले आते रहते हैं और हमारा गार्डन भी बढ़ता जाता है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए बाय। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक ज़रूर करिएगा और हो सके तो अपने घरों में भी एक पौधा ज़रूर लगाइएगा। Thank you, bye.